सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ तीन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल रियलमी की तरफ से, जो आपको मिलते हैं पंद्रह हज़ार से सत्रह हज़ार के बजट में। तो इस वीडियो में मैं इन तीनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन तीनों बहुत ही ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन्स में से आपको कौन से लेना चाहिए, कौन सा नहीं, इनमें क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा अगर आप एक स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले रियलमी की तरफ से आने वाले Realme Narzo 20 Pro के बारे में। दोस्तों ये मोबाइल आपको मिल जाएगा पंद्रह हज़ार का। पंद्रह हज़ार में इसमें आपको दी गई है छः जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। अब इसके अंदर आपको जो खूबियाँ मिलती हैं उनमें सबसे पहले इसकी डिस्प्ले है। डिस्प्ले दी गई है साढ़े छः इंच की नाइन्टी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ। हालांकि एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, I P S display है। करीब से मैं आपको दिखा देता हूँ। फुल एच डी प्लस डिस्प्ले दी गई है इसके अंदर आपको पंच होल कैमरे के डिज़ाइन के साथ। डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर। तो दोस्तों डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है इसके अंदर साइज़ है, क्वालिटी है, वो तीनों चीज़ें इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती हैं। नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी दिया गया है, तो जब आप इस मोबाइल को यूज़ करते हैं तो आपको काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। पहली बड़ी खूबी इसकी डिस्प्ले है, quality, size, design, refresh rate, हर चीज़ इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई है। बाकी दोस्तों डिज़ाइन जो है इस मोबाइल के अंदर आपको वो मिल जाता है थोड़ा सिंपल ही, हालांकि काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी डिज़ाइन है, लेकिन क्वालिटी आपको दी गई है प्लास्टिक की टाइप की। इस तरीके की क्वालिटी मिलती है कि स्क्रैचेस आसानी से आ जाएंगे। लुक वाइज तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इसका डिज़ाइन, लेकिन दोस्तों क्वालिटी आपको नॉर्मल ही दी गई है। पीछे की तरफ चार कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला कैमरा है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको सही मिल जाती है। बाकी कैमरे को लेकर ये मोबाइल बेस्ट नहीं है इन तीनों में। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ, वॉल्यूम के बटन्स भी इस तरफ दिए गए हैं। सिम की ट्रे ऐसी मिलती है कि आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ इसमें आपको टाइप सी पोर्ट भी दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो पावर का बटन, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको साइड में ही दिया गया है पावर के बटन के अंदर ही। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो इस तरफ प्लेन डिज़ाइन है, अगर नॉइस कैंसिलेशन माइक होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। लेकिन दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको जो दूसरी बड़ी खूबी मिलती है वो है इसका प्रोसेसर। इसके अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर। अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस अगर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो ये मोबाइल आपको परफॉर्मेंस को लेकर बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। हैवी यूज़ के हिसाब से ये मोबाइल बहुत अच्छा है। बैटरी दी गई है चार हज़ार पाँच सौ एम एच की, नॉर्मल बैटरी बैकअप मिल जाता है इसके अंदर आपको। लेकिन तीसरी बहुत बड़ी खूबी है इसका चार्जर। इसके साथ आपको दिया गया है पैंसठ वाट का फास्ट चार्जर, तो चार्जर तो बहुत ही ज़्यादा फास्ट मिल जाता है। तो दोस्तों डिज़ाइन, कैमरा, इसी के साथ बैटरी, ये तीन चीज़ें तो इसके अंदर आपको एवरेज ही दी गई हैं। बाकी तीन बहुत बड़ी खूबी इसके अंदर ये भी हैं, एक तो डिस्प्ले बहुत अच्छी है, दूसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ चार्जर सबसे ज़्यादा फास्ट मिल जाता है इसके साथ आपको। तो अगर आपको इसकी ये तीन खूबियाँ पसंद आई तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं Narzo 20 Pro पंद्रह हज़ार में। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है Realme 7।
दोस्तों इसकी कीमत है पंद्रह हज़ार। ये भी आपको इसी रेट में मिलता है Narzo 20 Pro की तरह, और इसके अंदर भी आपको खूबियाँ लगभग वैसी ही दी गई हैं। कुछ चीज़ों में ये मोबाइल थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा है। इसके अंदर भी आपको दी गई है छः जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज, और डिस्प्ले इसके अंदर आपको वैसे ही मिल जाती है उसी साइज़ के अंदर, साढ़े छः इंच की डिस्प्ले, पंच होल कैमरे के डिज़ाइन के साथ। रिफ्रेश रेट भी उतना ही दिया गया है नाइन्टी हर्ट्ज़ का, और I P S full H D plus display मिल जाती है। तो डिस्प्ले का साइज़, डिज़ाइन, क्वालिटी, इसी के साथ रिफ्रेश रेट, हर चीज़ इसके अंदर आपको वैसे ही दी गई है Narzo 20 Pro की तरह। तो इसकी पहली बड़ी खूबी है इसकी डिस्प्ले, जिसे आपको Narzo 20 Pro के अंदर अच्छी मिल जाती है। इसके अंदर भी आपको डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई है। बाकी दोस्तों दूसरी बड़ी खूबी जो इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है Narzo 20 Pro से, वो है इसका डिज़ाइन। इसके अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया दी गई है। प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन है, लेकिन मैट फिनिश के अंदर। स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं इसके बैक पैनल पे Narzo 20 Pro के कंपैरिजन में। तो क्वालिटी वाइज इसका डिज़ाइन बहुत ज़्यादा अच्छा है। तीसरी बड़ी खूबी मिलती है इसका कैमरा। पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहले कैमरा है चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। कैमरे को लेकर Realme 7 बहुत ज़्यादा अच्छा है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को तो सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ। इसके अंदर भी दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो टाइप सी पोर्ट इसके अंदर भी आपको मिल जाता है। राइट साइड से आप देखेंगे तो पावर का बटन, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें भी आपको साइड में ही दिया गया है पावर के बटन के अंदर ही। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। दोस्तों इसके अंदर आपको बैटरी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। चार्जर दिया गया है तीस वॉट का बॉक्स के अंदर। बाकी प्रोसेसर इसके अंदर भी आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिया गया है, मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव जैसा आपको Narzo 20 Pro के अंदर मिलता है। तो हैवी यूज़ के हिसाब से ये मोबाइल भी काफ़ी बढ़िया है Narzo 20 Pro की तरह। दोस्तों देखा जाए तो Narzo 20 Pro के अंदर और Realme 7 में दो चीज़ों का बड़ा फ़र्क है। एक तो इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है, दूसरा डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। Narzo 20 Pro में एक बड़ी खूबी ये है चार्जर ज़्यादा फास्ट मिल जाता है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको बैटरी भी वैसे थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी दी गई है। रेट के हिसाब से मुझे इन दोनों मोबाइल्स में Realme 7 ही ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि इसके अंदर आपको तीन खूबियाँ ज़्यादा अच्छी दी गई हैं और चार्जर वैसे इसके साथ भी आपको फास्ट ही मिल जाता है Narzo 20 Pro की तरह। क्वालिटी वाइज देखा जाए तो Realme 7 और ज़्यादा बढ़िया है Narzo 20 Pro से, और कीमत भी सेम है। बाकी दोस्तों ये दोनों ही मोबाइल्स फोर जी हैं। चलिए बढ़ते हैं लास्ट मोबाइल की तरफ, जो कि है Realme का Narzo 30 Pro। सबसे ज़्यादा लेटेस्ट है, अभी हाल ही में लॉन्च हो गया। इसकी कीमत है दोस्तों सत्रह हज़ार, दो हज़ार महंगा है ये बाकी दोनों मोबाइल से। बाकी कुछ चीज़ों के अंदर इसके अंदर आपको काफ़ी बड़ा फ़र्क दिया गया है। जैसे इसके अंदर आपको मिलती है सत्रह हज़ार में छः जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज तो आपको वैसे ही दी गई है बाकी दोनों मोबाइल्स की तरह, लेकिन पहला फ़र्क मिलता है डिस्प्ले को लेकर। क्वालिटी साइज़ तो वैसे ही दिया गया है, डिज़ाइन भी वैसा ही है, लेकिन इसके अंदर आपको रिफ्रेश रेट जो मिलता है वो ज़्यादा दिया गया है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का। तो यूज़ करने में ये मोबाइल सबसे ज़्यादा स्मूथ लगता है इन तीनों मोबाइल्स के अंदर।
कलर्स, ब्राइटनेस इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। ये इसकी पहली बड़ी खूबी है। दूसरी अच्छी खूबी इसके अंदर भी आपको Realme 7 की तरह वही मिल जाती है। डिज़ाइन Realme 7 की तरह इसके अंदर भी आपको डिज़ाइन की क्वालिटी वैसी ही दी गई है। मैट फिनिश के अंदर कलर भी आप इसका देख सकते हैं, सिल्वर टाइप का कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो लुक वाइज भी इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है Realme 7 की तरह। बाकी दोस्तों इसमें आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का, तीसरा 2 मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वैसे तो वो इसके अंदर भी आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है, लेकिन सबसे ज़्यादा बेस्ट कैमरा आपको दिया गया है Realme 7 के अंदर। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को तो सिम की ट्रे दी गई है। इसमें काफ़ी बड़ी कमी यह है इसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते। या तो दो सिम कार्ड लगाइएगा या फिर एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड। राइट साइड से आप देखेंगे तो पावर का बटन दिया गया है जिसके अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर है। इस चीज़ में तीनों मोबाइल एक जैसे हैं। टाइप सी पोर्ट इसके अंदर भी आपको मिल जाता है। इसमें आपको ऊपर की तरफ नॉइस कैंसिलेशन माइक भी दिया गया है। बैटरी इसके अंदर आपको मिल जाती है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको प्रोसेसर दिया गया है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 800 you processor. अब देखिए अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो बाकी के दोनों मोबाइल्स तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं ही, बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ के हिसाब से। बाकी दोस्तों ये भी आपको बहुत ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। अगर आपको परफॉर्मेंस ही बहुत ज़्यादा अच्छी चाहिए तो ये तीनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। Narzo 30 Pro के अंदर भी आपको प्रोसेसर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। और दोस्तों एक और खूबी इसके अंदर ये भी है, ये मोबाइल 5G है। इसके अंदर आपको 5G का सपोर्ट मिल जाता है। हालांकि Realme 7, Narzo 20 Pro आपको 4G ही मिलते हैं। तो इस चीज़ का काफ़ी बड़ा फ़र्क है इसके अंदर। वैसे दोस्तों जो खूबी इसके अंदर आपको मिलती है वो Realme 7 के अंदर आपको 2000 कम कीमत में भी मिल जाती हैं। जैसे इसके साथ भी आपको चार्जर फास्ट दिया गया है 30 वाट का ही, जो आपको Realme 7 के साथ भी मिल जाता है कम कीमत में। डिज़ाइन की क्वालिटी भी वैसी दी गई है Realme 7 के अंदर। हालांकि आपको कैमरा भी और ज़्यादा अच्छा ही दिया गया है इससे, लेकिन दो चीज़ ऐसी हैं जो इसमें ज़्यादा बढ़िया है। एक तो ये मोबाइल 5G है, दूसरा इसके अंदर आपको रिफ्रेश रेट ज़्यादा दिया गया है। कीमत के हिसाब से देखा जाए तो मुझे इन तीनों मोबाइल्स के अंदर सबसे ज़्यादा पसंद आया Realme 7 ही। अगर आपको 5G smartphone ही लेना है दोस्तों तो आप Narzo 30 Pro ले सकते हैं। बाकी सारी खूबी आपको Realme 7 के अंदर कम कीमत में काफ़ी बढ़िया मिल जाती हैं। मुझे इन सब में सबसे ज़्यादा पसंद आया Realme 7 क्योंकि इसकी कीमत भी 2000 कम ही है और Features इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं लगभग हर चीज़ के अंदर। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन तीनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा। आप Narzo 30 Pro लेना पसंद करेंगे या फिर Realme 7? तो दोस्तों या तो आप Realme 7 खरीदिएगा या फिर Narzo 30 Pro, यही दो मोबाइल्स आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेंगे। पर्सनली Realme 7 मुझे पसंद आया, आप बताइएगा आपको कौन सा अच्छा लगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।